Hey guys, welcome and welcome back to my channel Deepika style. मैं हूं दीपिका। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope सब ठीक होंगे। तो ये देखिए, मैंने यहाँ पे सिवैयाँ बनाई हैं, मीठी सिवइयां। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। अगर मीठा खाने का मन हो तो ये आप ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए हम रेसिपी देख लेते हैं कि कैसे बनती है। अगर मेरे चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पास में ही बेल आइकन का बटन है तो उसे भी प्रेस करिएगा ताकि मेरी आगे की वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। meethi seviyan बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है 1 कप दूध। नेक्स्ट सेवैयाँ हैं, यहाँ पे इलायची दाने हैं जिनको मैंने क्रश कर लिया है। आप इलायची पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट ड्राई फ्रूट्स हैं, आप ड्राई फ्रूट्स अपने हिसाब से ले सकते हैं। और यहाँ पे मैंने लिया है 2 चम्मच घी। और नेक्स्ट शुगर आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, कम ज़्यादा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। तो गैस पे मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है और कढ़ाई गर्म हो चुकी है। फ्लेम को मीडियम रखा है मैंने। इसमें डालूंगी मैं घी। घी थोड़ा सा मेल्ट हो जाए उसके बाद हम सिवैयों को थोड़ा सा रोस्ट करेंगे, इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो घी मेल्ट हो चुका है, मैं सेवैयाँ ऐड कर देती हूँ इसमें और इसको मीडियम फ्लेम पे ही हम हल्का हल्का सा चला के रोस्ट कर लेंगे। एक मिनट में ही ये सेवैयाँ रोस्ट हो जाएंगी। तो ये देखिए रोस्ट हो चुकी हैं। मैं इनको एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। तो अगेन मैं उसी कढ़ाई में थोड़ा सा घी और डालूंगी, 1 चम्मच, और इसको मेल्ट होने दूंगी। इसमें फिर जो मैंने ड्राई फ्रूट्स लिए थे उनको हल्का सा रोस्ट करूंगी। इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और टेस्ट में भी बहुत बढ़िया लगते हैं। तो ये फ्राई हो जाते हैं। ये देखिए फ्राई हो जाएं तो हम इनको प्लेट में निकाल लेते हैं। अगेन उसी कढ़ाई में हल्का सा घी है तो इसमें मैं इलायची पाउडर डालूंगी। तो उसके बाद मैं इसमें ये सेवैयाँ डालूंगी जिनको मैंने रोस्ट कर लिया था घी में। इलायची पाउडर के साथ थोड़ा सा और मैं रोस्ट करूंगी। आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है सेवैयों का। अब मैं इसमें ऐड करूंगी 1 कप दूध। तो 1 कप मैं दूध ऐड कर देती हूँ। उसके बाद मैं ऐड करूँगी जो मैंने शुगर ली थी। शुगर आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर कम मीठा पसंद है तो आप शुगर कम ऐड करिए। तो अब हम इसको अच्छे से मिला देते हैं। तो ये देखिए सेवैयों को दूध के साथ अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब 3-4 मिनट के लिए इसको पकाएंगे जब तक इसमें उबाल आ जाए। उबाल आ चुका है। अब मैं इसमें ड्राई फ्रूट्स डालूंगी और इसको अच्छे से मिक्स कर दूंगी। दूध मुझे कम लग रहा है इसमें क्योंकि दूध इसमें एब्जॉर्ब हो चुका है, तो दूध थोड़ा सा और ऐड करूँगी। ये देखिए 1 कप दूध मैंने एक्स्ट्रा इसमें ऐड किया है।
इसका बहुत अच्छा फ्लेवर आता है ड्राई फ्रूट्स फ्राई करके डालो। तो सेवइयाँ बन चुकी हैं। तो चलिए हम इसको एक सर्विंग बाउल में निकाल लेते हैं। तो मीठी सेवइयाँ बन चुकी हैं और मैंने इसको एक सर्विंग बाउल में निकाल लिया है। और मैंने यहाँ पे गार्निशिंग के लिए जो ड्राई फ्रूट्स मैंने फ्राई किए थे उनको ऐड किया है। तो आप घर में एक बार ज़रूर ट्राई करें, अगर मीठा खाना पसंद है तो आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। तो अगर मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ या अदर वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।